2008 में जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया because of the fall of Lehman Brothers, तो हर कोई इंक्लूडिंग फेड काफ़ी ज़्यादा टेंशन में था। गवर्नमेंट ने सोचा कि यार एटलीस्ट कुछ लोगों को तो यहाँ पर बचाया जाए और इसलिए बंद करने के लिए एक बंद कमरे में मीटिंग हुई। जी हाँ, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं एक वीडियो में, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा 2008 के क्राइसिस का। पर उस समय क्या आपको पता है कि ये पूरा जो माहौल रचा गया था, ये मीटिंग का आइडिया था वो एक इंस्टीट्यूशन का था। वही सेम इंस्टीट्यूशन जिसने ये पूरा माहौल रचा था, शायद 2008 का क्राइसिस भी इसी इंस्टीट्यूशन का एक तरीके से गिफ्ट था। दोस्तों, आज मैं वो सेम इंस्टीट्यूशन जो 9.7 Trillion Dollars के एसेट्स Under Management रखता है, जरा कमेंट्स में बताना तो ये 9.7 Trillion Dollars में कितने जीरोस होते हैं। सो let's say कितने लोग एग्जैक्ट 9.7 Trillion डॉलर को लिख पाते हैं। तो जो इंस्टीट्यूशन 9.7 Trillion Dollars का नेटवर्थ रखता है, अगर एक पर्सपेक्टिव दूं तो वैनगार्ड ग्रुप जो कि हाँ दुनिया की सबसे ज़्यादा ईटीएफ्स चलाती है, उसके वैल्यूएशन से भी ज़्यादा वर्ल्ड के top 10 IT giants Apple, Microsoft etcetera सबको ऐड कर दो तो उनके वैल्यूएशन से भी ज़्यादा वर्ल्ड के टॉप 300 पेंशन फंड्स के टोटल नेटवर्थ को ऐड कर दो तो उससे भी ज़्यादा एसेट्स Under Management ये केवल एक कंपनी रखती है। इस कंपनी हद से ज़्यादा बात तो ये है कि इसकी valuation Australia, Spain, Russia, South Korea इन सब की जीडीपी को भी मिला दो उससे भी ज़्यादा इसका वैल्यूएशन है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उसी कंपनी के बारे में। दुनिया की जितनी बड़ी कंपनीज आप सोच सकते हैं, I mean जितनी भी कंपनी सोच सकते हैं, इनडायरेक्टली ये कंपनी उसमें कहीं ना कहीं इन्वेस्टेड है। और मैं बात कर रहा हूं काला पत्थर, which is the god of stock markets. आगे बढ़ने से पहले अगर आप चाहते हैं कि आपकी भी संपत्ति blackrock जितनी हो जाए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और मार्क my words, अगर अगले 50 साल में आपकी इतनी संपत्ति नहीं हुई तो 50 इयर्स बाद आप आके कमेंट्स कीजिएगा, मैं ये वीडियो हटा दूंगा। सो, पहले हम समझेंगे कि ये blackrock आखिर बनी कैसे, मतलब how did this come into formation. Well, 8 लोग साथ में, जिसमें से कि मोस्टली सब 40 के प्लस थे, 40 की एज के ऊपर थे, उन्होंने एक चीज़ सोची कि भाई एक ऐसा एंटरप्राइज बनाना है जिसका रिस्क मैनेजमेंट कोर होगा, रिस्क मैनेजमेंट में तगड़ा। वो दुनिया की एक ऐसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्रिएट करना चाहते थे जो रिस्क मैनेजमेंट के नाम पे एकदम रोबस्ट हो कि दुनिया में कोई भी क्राइसिस आ जाए ये लोग वहां पर रिस्क मैनेज कर सके। सो इन सभी लोगों ने 1988 पे एक फर्म एस्टैब्लिश करी, 5 मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट लेकर, और 1994 तक इनके पास एसेट्स Under Management 20 बिलियन डॉलर्स का हो चुका था। जी हाँ, इतना रैपिड ग्रोथ हुआ था। पर इतनी जल्दी कैसे, ये आपके दिमाग में सवाल होगा, because इनके रिस्क मैनेजमेंट के चर्चे गली गली हर नुक्कड़ में हो रहे थे। इसलिए कहते हैं एक्सपीरियंस या अनुभव से बड़ा कोई टीचर नहीं होता। अब आप सोचो कि भाई इसमें अभिषेक भाई एक्सपीरियंस का क्या चीज़ आ गया, अनुभव कहाँ से आ गई, तो वेट, मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि इन 8 महापुरुषों में से एक बंदा था जिसका मेन ब्रेन यहाँ पर लग रहा था और उसका नाम था लैरी फिंक। उनका नाम था लैरी फिंक, जो ये सारी चीज़ें मैनेज कर रहे थे और मेन देख रहे थे और अभी के सबसे पावरफुल इंसान माने जाते हैं। वेल लैरी भाई अपनी पढ़ाई करने के बाद जो कि पॉलिटिकल साइंस में करी, 23 की उम्र में वॉल स्ट्रीट चले गए, वहां पर अपना काम शुरू किया। धीरे धीरे अपनी मेहनत और लगन से उनने एक कंपनी में काम करना शुरू किया जिसका नाम था फर्स्ट बॉस्टन। करीब करीब 1976 से लेके 86 के बीच में, that is 10 साल में, लैरी भाई ने अपनी कंपनी को बना के दी एक बिलियन डॉलर। जी हाँ, एक बिलियन डॉलर जनाब। और ये बना था because of a concept called mortgage backed securities. कुछ ठनका दिमाग में नहीं? अरे भाई, यही वो सिक्योरिटीज थी जिसके कारण 2008 का क्राइसिस हुआ था। और 10 साल के बाद अपने जलवे दिखाने के बाद एक मिस्टेक हो गई और वो मिस्टेक उनकी कंपनी को कॉस्ट कर गई हंड्रेड मिलियन डॉलर्स, जिसके कारण पूरे स्ट्रीट्स पे ना थू थू होने लग गई, उनके रेपुटेशन की वाट लाग ली। और ऑल्दो अभी भी नेट प्रॉफिटेबल थे उनकी कंपनी because एक बिलियन डॉलर कमा चुकी थी, बट जिस तरह रोनाल्डो बॉल को मारता है लात, वैसे इनको कंपनी से कर दिया किक। और इसीलिए उन्होंने सिद्धांत बना लिया कि भाई अगली जो कंपनी बनाऊंगा या जाऊंगा उसमें risk management will be the key. So उनका पहला एम था केवल इंस्टीट्यूशनल लेवल पे बड़ी एस्टैब्लिश्ड फर्म्स को वो हेल्प करने के लिए, जिसके लिए इन्होंने ब्लैक स्टोन, इनका नाम ना blackrock था, ब्लैक स्टोन नामक एक कंपनी के साथ 50-50 पार्टनरशिप डील कर ली। बट 1994 में ब्लैक स्टोन बोला कि भैया 250 मिलियन डॉलर में अपना पूरा स्टेक वापस ले लो, तुम ही संभालो भैया, हमको नहीं, हमसे नहीं हो पाएगा। बाद में इसी ब्लैक स्टोन कंपनी के सीईओ को सबसे बड़ा रिग्रेट हुआ कि भैया मेरे जीवन में दो ही रिग्रेट है, पहला कि मैंने वो बेच दिया और दूसरा
मैंने Abhishek Kar के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।
तो मेक श्योर आप भी वो सारे रिग्रेट ना करो ताकि आपको फाइनेंशियल ज्ञान मिलता रहे। तो ये इस तरह से पूरा ये चीज़ बना था, ब्लैक, ब्लैक रॉक का पूरा कहानी बना था। अब मैं बताऊंगा आपको blackrock के पोर्टफोलियो में अभी क्या-क्या है। जहां मेरे जैसे गरीब और आपके जैसे गरीब 10 से 30 कंपनीज अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं, blackrock world wide 800 companies अपने पोर्टफोलियो में रखती है, right from US, Germany, Europe, सब जगह। इनफैक्ट चाइना में भी ये घुस चुकी है और सारी बड़ी बड़ी कंपनीज में ये बहुत बड़ा मेजर स्टेक होल्ड करती है। डाइवर्सिफिकेशन की बात करें तो 50% इक्विटी में है, 30% fixed income assets, bonds, debt, इस तरह से 10% कैश और लिक्विड, 10% वेल डाइवर्सिफाइड है advisory, VIX, oil stocks etcetera. By the way मैं आप लोगों को बता दूं कि एडवाइजरी की बात ही करो तो इनकी एडवाइजरी यूनिट खुद 20 बिलियन डॉलर वर्थ है और इन लोगों को लगता है ये इतनी छोटी कि परसेंटेज बेसिस पे अपने बुक्स पे भी नहीं लिखते। मतलब बोलो अलग ही स्वैग है, मतलब बोलते कंसिडर ही नहीं कर रहे 20 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट को। ये लोगों के केस में एक कंसेप्ट होता है जिसको हम कहते हैं Circular ownership. ध्यान से सुनिएगा, इसका मतलब ये होता है कि जिन कंपनीज के स्टेक ये होल्ड करते वही कंपनीज इन पे वापस इन्वेस्ट करती है। मतलब यही माँ है, यही बाप है और यही संतान। एग्जाम्पल, एप्पल में अगर ये स्टेक होल्ड कर रहा है तो एप्पल पलट के इनमें स्टेक होल्ड करता है। अब बोलोगे भैया ये कैसे, इसके लिए क्या रूल्स नहीं है, इसके अगेंस्ट कोई सेफ गार्ड नहीं हो सकते? तो भाई ये आपने जो रूल्स की बात करी है बैंक्स पे लागू होता है। इन्होंने ऑल्दो मेन स्ट्रीम में अपने आप को बैंक्स नहीं कहते, बट मेन स्ट्रीम मीडिया इनको शैडो बैंक कहती है। ये बोलते हैं कि भाई हम तो डिपॉजिट लेते ही नहीं है, हम फिक्स डिपॉजिट करते ही नहीं है, तो इसका मतलब हम बैंक है ही नहीं, जिसके कारण ये एक कोई भी रेगुलेटरी बॉडी इनको मॉनिटर नहीं कर पाती है। बोले तो काम सारे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल बैंक के करते हैं, पर कोई भी ये खुद को अपने आप को बैंक नहीं बोलता। मतलब वाह वाह क्या बात है। अब समझते हैं कि क्या ये एग्जैक्टली करती क्या क्या है। अब तक आप समझ गए होंगे कि वर्ल्ड वाइड ये इक्विटी में इन्वेस्टमेंट तो करती है, 50% स्टेक है, साथ में ये ऑडिटर भी होती है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज की, सारी टॉप कंपनीज की ऑडिटर भी हैं, इनकी एक यूनिट करती है, साथ में ये उनको कंसल्ट भी करती है, इनकी एक सब्सिडरी इनको कंसल्ट भी करती है, साथ में अकाउंटिंग भी देखती है, और हाँ साथ में फेड और गवर्नमेंट को क्राइसिस के समय पे बेल आउट प्लान्स बनाने के लिए भी हेल्प करती है, जो मोस्टली इन्हीं का करा धरा रहता है इनडायरेक्टली। तो अब सोचने वाली बात यह है कि भाई ये सारी चीज़ें कैसे कर रही है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता, कोई इनको वो नहीं करता, कंट्रोल नहीं करता, जिस पे कंपनी का कहना है कि भाई हमारी सारी जो सब्सिडरीज है, एक एक जो ये सारे काम कर रहे हैं, उनके बीच में हमने दीवार खड़ी करके रखी है, कोई एक दूसरे के बात में इंटरफेयर नहीं करता, पूरी ट्रांसपेरेंसी है। आपको क्या लगता है इतने ट्रांसपेरेंट सही में होते हैं फाइनेंशियल फर्म्स? कमेंट्स में ज़रूर आपके व्यू दीजिएगा, जिससे पता लगे कि सही में ऐसी चीज़ें पॉसिबल है आज की दुनिया में फाइनेंशियल फर्म्स में। तो भाई ये बोलते हैं कि भाई हम तो सारी चीज़ों में। अब बात करेंगे कि इसका असली गेम चेंजर कौन था, what made the biggest game change. Well, इसका जो असली गेम चेंजर था वो था अलादीन। अलादीन बना इनका जीनी। कंफ्यूज मत होइए, अलादीन इनका प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है जो रोज, यस रोज हर एसेट क्लास के 2000 से ज़्यादा रिस्क पैरामीटर्स पे जजमेंट पास करता है। ये पैरामीटर्स होते हैं जैसे किस देश में कैसा पॉलिटिकल सेंटिमेंट है, खराब है या सही है, खराब है तो कौन से स्टॉक्स पे इफेक्ट हो रहा है, किस देश का कौन सा प्रोमिनेंट लीडर अभी क्या कर रहा है, अगर कहीं पर बाढ़ आ गई या स्टॉर्म आ गई उसका क्या इफेक्ट हो रहा है, किस एसेट क्लास में क्या इफेक्ट हो रहा है, अगर किसी देश में भी विक्स बढ़ा, बाय the way VIX पे भी अपन एक वीडियो बना चुके हैं अपने चैनल पे ऑलरेडी है, लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन पे। तो ये सारे इस तरह से ना 2000 पैरामीटर्स रोज जज करती है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये पूरा डेटा पुल करते हैं 5000 से ज़्यादा कंप्यूटर्स, इनके पास जो कंप्यूटर्स है वो पुल करते हैं, जो कि लोग एक बहुत ही कॉमन प्राइस, बहुत ही सस्ते प्राइस में देते हैं। Don't worry, मैं अभी वो आपको प्राइस भी बता देता हूँ। इसका अगर आपको सिस्टम इंस्टॉल करना है आपके कंपनी में तो मात्र सिर्फ इंस्टॉलेशन का प्राइस लगता है ओनली 7 करोड़।
Seven crore.
और इसके बाद इनका एनुअल subscription जो होता है तो लास्ट ईयर जेपी मॉर्गन ने इनको करीब करीब दिया,
42 crore only.
तो वो तो आप लोग मैनेज कर लोगे आराम से। करंटली इसके 6.5 मिलियन यूजर्स हैं और 65 से ज़्यादा कंट्रीज में यूज़ होता है। और इस अलादीन की खासियत यह है कि इनके पास परमिशन मिली है from top banks, insurance companies, hedge funds to get privileged High end information which is valued around 20 trillion dollars. बोले तो शायद इनके पास आपके और मेरे अकाउंट में कितने पैसे, इस चार्ज की भी डिटेल हो सकती है, there is a high possibility. इतनी प्रिविलेज्ड इंफॉर्मेशन इनको दी गई है। तो अब आप समझे why institutions like JP, Goldman etcetera are actually giving you this kind of thing. Disclaimer दे दूं कि जो ऑपरेटर कॉल वाले एसएमएस आपको आते हैं ना, अगर वो कल को जाके बोले कि हमारे पास blackrock से डेटा आती है तो बिलीव मत करना। उनके पास केवल और केवल डेटा आता है फ्रॉम बोलता पोपट, जिससे वो आपका पोपट बनाते हैं। जनहित में जारी इस तरह के एसएमएस के बेसिस पे इन्वेस्टमेंट ना करें। फाइनली blackrock इतना विशाल होने के बाद इतना भयंकर ईटीएफ्स होल्ड करती है, जिसके कारण कभी भी कोई इकोनॉमी वर्ज ऑफ कोलैप्स होती है ना, जैसे 2008 में क्राइसिस में हुआ या 2020 में कोविड के टाइम पे हो रहा है, इसी चक्कर में फेड इनको बुला लेती है, बेल आउट के प्लान यही बनाते हैं, बिकॉज एट द एंड उसके लिए कंसल्टिंग फी भी लेते हैं, बिकॉज एट द एंड ये अपने ईटीएफ्स को ही बचा रहे हैं, बिकॉज बचाना बैंक्स को है बट साथ में वो दूसरी कंपनीज को बचा लेते हैं, बिकॉज ईटीएफ सारे जगह पर एक्सपोजर रखते हैं। सो एट द एंड ये
अपने ही पोर्टफोलियो बचाने के लिए फेड से कंसल्टिंग फी भी लेते हैं और फिर उससे भी पैसा, एनीवेज।
तो जाने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, क्या किसी इंस्टीट्यूशन के पास इतना ज़्यादा पावर होना सही है? आपको क्या लगता है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर अगली वीडियो भी इसी टाइप की जल्द से जल्द चाहिए तो लाइक्स में कंजूसी ना करें, मेक श्योर कि हमारा चैनल भी blackrock जितना बड़ा हो जाए। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.